दोस्तों आज के बेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 19 सितंबर 2020 का दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा दोस्तों अगर आप ये साड़ी बाते जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा तोटका भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है दोस्तों इस बेडियो के अंत में जो अनोखा तोटका है आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें ताकि आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं हो सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके दामपत्ते जीबन के बारे में दोस्तों दामपत्ते जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदार है दोस्तों आज से पहले अगर आपके जीबन साथी के साथ आपका शम्बंध खराब हो गया था कमजोर हो गया था तो आज के दिन आप अपने शम्बंध को मजबूत करने का प्रयास करें क्योंकि आज के दिन इस काम को करने में आपका भग्य आपका शाथ अवश्य देगा दोस्तों अगर आपके कामकाज आपके बेपार बेवसाई की बात करें तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका समय सामानने से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज के दिन आप अपने कामकाज में अपने काड़े च्षित्र में अपने सेहकर्मी अपने कर्मचाडियों के साथ अपने संबंध को मजबूत करने का प्रयास करें अन्यथा आने वाले शमय के दोरान आपके कामकाज में आपको पड़ेशानी का शामना करना पड़ेगा दोस्तों अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियाद बिहतर और सांदर है आज के दिन आपके प्रेम संबंध के मामलों में आपको कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके घर पड़िबार की बात करें तो घर पड़िबार के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान से थोरा सा नीचे है दोस्तों आज के दिन अगर आप अपने घर पड़िबार में कोई पड़िवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पड़िवर्तन करने से पहले आपको अपने घर बालों से बात करना होगा और घर बालों से बात करने के बाद ही आप कोई पड़िवर्तन करें अन्य था आने वाले शमय के दोराने आपके घर पड़िबार में आपको पड़ेशानी का शामना करना पड़ेगा दोस्तों आज के दिन आपके लिए भाग्य साली रंग है नारंगी और सुनहरा दोस्तों आज के दिन आपके लिए भाग्य साली रंग है छे यनी की सिक्स तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और सान्दार होगा दोस्तों आज के दिन आप मानस मचली तमबाकू अंडा या जो भी तामसिक वस्तू हो तामसिक भोजन हो इन चीजों का कम से कम आज के दिन आपको त्याग करना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले शमय के दौरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा तो दोस्तों इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस वेडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें और साथ में इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें धन्यवाद राधे राधे